जै माता की मित्रो मैं धनिश्वर महतों मध्पर्देश की घटना देश को और मानव जाती को दोनों को ही सरमसार करने वाली घटना है भाजपा के विधायक के उसके क्या कहते हैं जनपर्ती निदी के द्वारा हाजपा का विधायक सोचिये उसका एक कारे करता किसी के मुह पे गारू के नसे में पिसाफ कर देता है और वो भी एक दलित बिक्ती के विशे सर के उपर तो ये विध्यती हिंदु राष्ट बनाने की बात करता है भाजपा के कुछ जाती विसेश के लोग जो भारत में जिनकी सत्ता है जिनोंने सत्ता का सुख भोगा है सत्ता पराप्त किया है चाहे छल से बल से जिस तरीके से जैसे कहूं ब्राह्मन भुमियार राजपूर ये तीन कार ये हिंदू राष्ट बनाएंगे और लोगों के सर पे पिसाफ करेंगे इनके हिंदू राष्ट में सर पे पिसाफ होगा भाजपा के हिंदू राष्ट में सर पे पिसाफ होगा भाजपा के हिंदू राष्ट में दलित लड़की की इज़त लूटी जाएगी दो बजे रात्री में लाग जलाय जाएगा भाजपा के हिंदू राष्ट में भाजपा के खिलाप कोई पत्रकार लिखेगा तो उसको ठाने में कपड़े उतरबा दिये जाएंगे ये भाजपा का एक नया हिंदू राष्ट मनाएंगे अब ये तीन जाती के लोग इसके मालिक होंगे और बाकी के लोग हिंदू राष्ट में गुलाम होंगे जो सदियों से होता आया है बात रही सोसल मीडिया पे मैं सुन रहा हूँ के बुल्डोजर क्यों नहीं चला अभी तक भारत में एक ही सेर है और उस सेर का नाम है लालू परसाद जिसने बुल्डोजर चलवाया था 92-93 के अंदर दर्भंगा जिले की सिंग्वारा गाउं की घटना है एक आम का टुकला वो भी धरती से चुना था एक डलित लड़की ने और उसको निर्वस्त्र करके ब्रह्मन परिवार के लोगों ने नंगा घुमाया था ये उनकी दादा घिरी को लालू परसाद ने उस टाइम के अंदर एक एक बेक्ती को गाउं छोड़के भागना पड़ा था और बुल्डोजर चला था उसके घर के उपर तो लालू लुटेरा है लालू डकेत है लालू चारा चोर है अरे उसी केस में तो प्रहमन मुखमंत्री जगनाथ मिस्रा भी था वो बड़ी हो गया और लालू परसाद एक बेक्वार्ड का बेटा था गरीब घर का बच्चा था तो वो चोर उचक का लफंगा हो गया 10% वाले देश के उपर राज करेंगे और 90% वाले उसकी चापलूसी और घुलामी करेंगे क्योंकि हिंदू राष्ट बनाना है 90% वालों को और उसके आका बनेंगे 10% के जो जाती है कितने ब्राह्मन परिबार कितने राजपूत घराने के लोग कितने भुमियार समाज के लोग जिस बेक्ती ने परबेश सुकला ने जो पिसाब किया सुकला मतलब ब्राह्मन उसके उपर कितने ब्राह्मनों ने टिपणी की कि इसको सक्त सजा मिलनी चाहिए कितने राजपूतों ने इस पे टिपणी की कि इसको सक्त सजा मिलनी चाहिए अगर यही घटना किसी ब्रह्मन परिबार के साथ वैसे हो नहीं सकता है असंभव है जदी हुआ रहता तो आज भारत में क्या बवाल मचा रहता यह बैकवार्ट समाज को सोचना है दलित समाज को स सोचना है अगर यही घटना आज जदी किसी मुस्लिम ने किया रहता तो हिंदुस्तान का एक-एक भाजपाई कार्यकरता और भाजपा का दलाल मीडिया वह भी सारे उकला सुकला पुकला ही है जितने भी देश में गोदी मीडिया है वह उकला सुकला मुतला है और वह उकला सुकला मुतला से आप उमीद क्या कर सकते हैं तो यह समझने की जरूरत है आप सबको कि कैसा हिंदु राष्ट बनाना है भाजपा का भाजपा में आव वासिंग पॉडर की तरह साफ हो जाओ और हिंदुस्तान के जितने लुचे लफंगे गुंडे या माफिया आतंक बादी सब भाजपा में चले जाओ गंगा जल की तरह पवित्र हो जाओ अरे भाई जब सारे लुटेरे भाजपा में चले जाएंगे और उनके उपर कोई कारबाई ही नहीं होगी तो मोदी जी तो इमानदार है वास्तम में इमानदार ने परधार मंत्री है कैसे इमानदार है वाह कमाल का है मोदी से बड़ा फरड ना भारत में कभी कोई पैदा हुआ है और ना ही कभी पैदा होगा यह सकते है क्योंकि मोदी की जुवानी देश का बच्चा बच्चा जानता है कि मोदी बोलता क्या है करता क्या है तो ये चीजे आप सबको समझने की जरुवत है और हिंदू राष्ट क्या सर पे पिसाब करवाना है आप लोग को इस नए मोदी के हिंदू राष्ट में किस-किस को पिसाब करवाना है अपने सर के उपर जीता जाकता मदपरदेश की घटना है आप लोग से सामने है ऐसा यही देश की कड़्वी सचाई है तो सोचना है समझना है हमारे आपको हिंदू-मुसल्मान में उल्जा के और भीतर से क्या काम हो रहा है देश में यह हम सब जान रहे हैं देश को हिंदू-राष्ट नहीं बनाना है देश को जंगल राज में तबदील करना है और जितने ब्राह्मन भुमियार राजपूत यह डकैत है डकैत देश के लुटेड़े हैं लुटेड़े असपस्ट कह रहा हूँ जिसको जहां से केस करना हो धनेश में तो के उपर करना कोई टेंशन नहीं है पुलिस परसाशन तुम्हारा कोट तुम्हारा जज तुम्हारा वकील भी परसेंटेज तुम्हारे है जैहिंद